हेलो स्टुडेंट्स आज मैं आपको ये 12th Class Mathematics की सेरीज लेके आया हूँ जिसमें आपके final exam से related जो भी math तो पूर्ण important questions होंगे उनके बारे में discuss किया जाएगा तो मेरा जो basic motto है वो एक्चल में sample papers कराना है क्योंकि अभी आप लोगोंने course लगों करी लिया है तो अब अगर हम जतनी ज्यादा ज्यादा question कर पाएंगे उतना ही हमें benefit हो पाएगा तो ये RSPL के नाम से मैं आपको papers करा रहा हूं और काफी अच्छे question इनके अंदर दीवे हैं तो मेरा target रहेगा कि एक्जाम तक मैं 15 sample papers आप के कराऊ तो अगर आप इन sample papers को मेरे साथ साथ अगर अच्छे से कर लेते हैं तो दावे के साथ कह सकता हूं कि आप पर score अच्छा रहेगा तो इन sample paper को कराने का mode क्या रहेगा सबसे पहले MC के question होंगे एक वीडियो में फिर 2 marks question होंगे फिर 3 marks question होंगे फिर 5 marks question होंगे फिर case based question होंगे इस तरह से होंगे तो आप इतनी भी वीडियों बने उन सभी को आप series में देखें आपको benefit जबू होगा समय को waste की वगार आजम स्टार्ट करते हैं हमारा पहला वीडियो mathematics ओके तो यह इसमें कुछ instruction है आपके पास 5 sections होंगे section A में 20 question आपके mcq based होंगे 18 आपके और 2 assertion region होंगे उसके अंदर इसके बाद जो हमारा section B होगा section B में क्या होगा आपके पास 5 questions होंगे each question 2 marks section C में आपके पास 6 questions होंगे इसके अंदर आपका हर question 3 marks होगा section D में आपके पास 4 long answer questions होंगे 5 number का 1 होगा इसके अंदर और last में आपका होगे case based questions यह आपके case based question होंगे 2 question case based के होंगे 3 question sorry और 4 marks 6 question तो इस तरह से आपका format रहेगा तो इन सब्सक्राइब बातों को द्यान में रखते वे जो मेरे videos होंगे वो किस तरह से होंगे एक बार देख लीजिए आप mcq based question होंगे पहले थो mcq से related video बनेंगे sorry उसके बाद बहेंगे 2 marks question with 3 marks 5 marks and then case based इस तरह से रहेंगे यह सारे series wise clear तो अब हम start करते हैं हमारे पास the mcq part है उसके पहले question से हम लोग start करेंगे देखें इसमें 20 questions है और इन 20 questions को आपने 1 by 1 discuss करेंगे सबसे पहला question देखें बटा इसमें हमारे पास कोई matrix A given है और we have to find out what is the value of A square और इस matrix को square करने पर हमारे पास क्या आएगा तो हमारा A matrix से हो क्या है देखें मैं यहाँ इसको चॉल करना हूं इसके side में A matrix से हमारे पास 0 1 1 0 ओके हमें यह परोग करना है कि A square जो है नहीं में से कौन से matrix है A square क्या होगा A square जबाब निकाल लेंगे this is A into A तो इस ही matrix कम लो multiply कर देंगे तो यह हमारा आगा 0 1 1 0 तो आप इसको multiply करेंगे तो आपको क्या मिलेगा first row को first column के साथ करेंगे तो 0 और प्लस में 0 थी हमारा 0 आएगा first row को second column के साथ करेंगे तो 0 प्लस 0 यह है कितना आएगा first row को हमने first column के साथ किया तो 0 into 0 plus 1 into 1 first row को first column के साथ करेंगे तो हमारे पास आया 0 into 0 और प्लस में 1 into 1 तो यह 1 आएगा सोरी यह आपके अब इसको first row को हम second column के साथ करेंगे तो 0 into 1 is 0 प्लस 1 into zero is 0 इस बाद से second row को दोनो column के साथ करेंगे one को zero is करेंगे तो 0 प्लस फिर 0 को 1 से करेंगे तो 0 आएगा और इस इतरे से second row को second column के साथ करेंगे तो one into one और you layer rer स Pnl 01 और यह हमारी matrix कहां पर है आप जयाद कर सकते हैं इसमें A के रोग हमारा 1001 that is D answer is your correct answer clear इसके बाद जो हमारा question number second आइसको देखिए इसमें क्या है if A is 3 cross 2 matrix B is 3 cross 3 matrix C is 2 cross 3 matrix then the element in A B C are respectively तो number of element in matrix A कितना होगा order को आप multiply कर दीजिए order को multiply करेंगे तो हमें number of element मिल जाते हैं तो जो A matrix से उसमें 6 element होगे ऐसी जो B matrix से उसमें 9 element होगे जो matrix C है उसमें 2 cross 3 इसको multiply करेंगे तो जो C matrix है उसमें होगे हमारे पास 6 element तो जो यह तीनो matrix है एपी जी इन तीनो matrix के अंदर जो number of element होगे 6 9 and 6 696 तो देखिए यहां पर कहा है answer 696 ओप्शन B is your correct answer उसके बाद वो हमारा थड़ पार्ट है थड़ कुछ है उसको देखिए थड़ कुछ है उसको देखिए थड़ कुछ से में बच्छों अमारे पास क्या है इसके अंदर हमारे पास कोई matrix गिवन है और हमने value निकाल ली है a11 यह हमारे पास element को represent कर रहा है small a के साथ जो भी हमारे पास elements लिखे है 111213 और जो capital A है यह cofactor को represent करता है तो पहले हम लोग इसको लिख लेते हैं कि a11 क्या होगा 1st होगा 1st element that is 2 a12 क्या होगा बटा 2nd element हो 1st हो that is minus 3 और जो 3rd element होगा 1st होगा 1 3 that is 5 यह हमारे पास element हो अब इसके अलावा यह हमारे पास 1st होगे 3 elements होगे a11 a12 a13 अब हम निकालेंगे a31 यानि 3rd row का जो 1st element उसका cofactor यानि 1 का cofactor तो पहले इन दोनों का समझ even है तो आगे plus आएगा अब इसको और इसको छोड़ दीजिए वह हमारे पास minus 12 और minus 5 into 00 यानि यह हुआ हमारा minus 12 ठीक है इसके बाद हम निकालेंगे a32 और minus हम पहले लगा लेते हैं क्योंकि इन दोनों को समझ ओड़ है तो 3rd row के 2nd element यानि 5 का cofactor तो इससे related row और column को सोड़ देते हैं तो याएगा 4 2 जा 8 minus 6 5 जा 30 तो यह हमारे पास आया minus into minus 22 तो यह a33 का होगा यानि 3rd row का 3rd element minus 7 का cofactor तो इन दोनों का sum e1 है तो आगे तो पलस ही आएगा तब आप row column को सोड़ देते हैं 0 minus और यह हुआ हमारे पास minus 18 तो minus minus plus 18 तो यह हमारे होगा 18 इस तरह हमने यह cofactor निकाल ली आब इसको इसमें रखते हैं a11 कितना हमारा 2 into a31 कितना है अभी निकाला हमने minus 12 plus a12 कितना है बटा a12 हमारे पास minus 3 into cofactor क्या है a32 का a32 का cofactor हमारे पास double 2 a13 कितना हमारे पास 5 and a33 कितना हमने निकाला भी 18 इसको सब्सक्राइब करेंगे तो यह हमारे पास आया minus 24 minus 66 plus 90 तो माइनस 66 और माइनस 24 को एड़ करेंगे तो यह हमारे पास हो गए minus 90 और यह हो गए यह हमारे कैंसिल हो जाएगा तो हमारा आस्वर क्या हो जीरो तो विच इस और क्रेक्ट आंसर तो यह और क्रेक्ट आंसर इस option a this is your correct option अब हम चलेंगे next question पर next question हमारा question number 4 इसको देखी बच्चो इसमें लिखा गया है कि function f of x is equal to x minus 1 if x is less than 2 2x minus 3 if x is greater than equal to is a continuous function चार options है इसमें सबसे पहले यह function continuous है और x is equal to 2 only यह जो function आपका इसमें बोला गया कि दो पर continuous है उसके बाद इसमें option b में लिखा गया है कि for all real values of x such that x not equal to 2 मतलब 2 को सोड़कर जितने बी real number वो सब के लिए function continuous है c में बोला गया all real values of x मतलब सभी real number के लिए continuous है और जो d है इसमें बोला गया for all integral value of x only यह यह x की जो integral value है integers तो यह continuous है तो इन चारों में से आपका कौन सा option correct है तो इसको देखो बच्चो अगर आप less than 2 लेते हैं तो यह function कैसे है x minus 1 तो यह polynomial function है तो मैं अगर आपको इससे को थोड़ा सा explain करके बताना चाहूं तो मैं ऐसे बोल सकता हूं for x less than 2 तो जो f of x है जो x minus 1 है वो कैसा function है that is polynomial function और आगर मैं ऐसे बोलूं for x greater than equal to 2 इसके लिए क्या है हमारा पास 2x minus 3 है तो यह हमारा पास यह part भी हमारा greater than equal to 2 के लिए भी polynomial है तो इसका मतलब यह होगा कि यह function less than 2 जितने भी real number उन सब के लिए polynomial है और 2 और greater than 2 जितने भी real number उन सब के लिए polynomial है और जो polynomial function होते हैं वो हमेज़ा continuous होते हैं तो मैं यहां पर लिख सकते हैं polynomial function polynomial function is always continuous for all real values जितने भी real values होते हों सब के लिए polynomial function continuous होते हैं तो यह जो function यह एक polynomial function है और polynomial है तो सभी values के लिए continuous होगा तो इस का answer होगा ऐसी I hope you understand पूचो इसके बाद हमारा जो next हो देखिए question no.5 इस 5 no. question में क्या है a line makes angle 45 degree 60 degree with a positive direction of positive axis of x and y respectively then angle made by the same line with the positive axis of z तो यहां पर हमारे पास x axis साथ इसने बना रहा 45 degree जिसका हम alpha बहुते हैं y axis साथ बना है 60 degree जिसको हम लोग beta बहुते हैं और z axis साथ जो angle बना रखा वो हमें निकालना है जिसको हम लोग gamma बहुते हैं okay alpha, beta, gamma तो आप इसके अंदर एक relation का use कर सकते हैं आपको पता alpha square plus beta square plus gamma square is equal to 1 होता है alpha की value क्या होती है ना l की value क्या होती है sorry, यहांपे मैं थोड़ा सा एक थोड़ा से सकम है alpha, beta में gamma निकालना है तो यहांपे हम क्या करेंगे हम relation use करेंगे कि एक हमारे पास relation है cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma यह हमारे पास 1 की equal होता है क्योंकि यह l square plus m square plus m square is equal to 1 होता है तो यहांपे आप रख सकते हैं क्या आएगा cos square alpha हमारा 45 plus cos square beta हमारे पास 60 और plus cos square gamma is equal to 1 तो cos 45 value होता है 1 by root 2 तो यहांई 1 by root 2 का square plus cos 60 value 1 by 2 होता है 1 by 2 का square plus में cos square gamma is equal to 1 तो इसको आप solve करेंगती आएगा आपका 1 by 2 plus 1 by 4 plus cos square gamma is equal to इनको आप add करेंगे तो कितना आएगा आपका यह आपका आएगा 3 by 4 इन दोनों का आप add करेंगे तो यह आपका आएगा कितना 3 by 4 plus cos square gamma is equal to 1 तो हमारा cos square gamma कि आएगा 1 में से 3 by 4 आप minus करेंगे तो यह आएगा 1 by 4 तो cos gamma कितना होगा हमारा कोस γामा की जो वैल و होगी वो जाएगी plus minus 1 by 2 तो अगर आप 1 by 2 लेते हैं कब तो कितने हैगी 60 degree और minus 1 by 2 लेते हैं तो आपके आएगी 120 degree यानि कोस जो गामा है आपका कोस गामा की जो वैल याई वो अमारी कितने आएगी 1 by 2 और और minus 1 by 2 तो Cos gamma के value गर 1 by 2 लेते हैं तो फिर हमारा alpha कितना आएगा 60 degree को सिक्सिटी की value बुदी 1 by 2 और अगर minus 1 by 2 value लेते हैं Cos gamma की तो आप क्या गाईगा 120 degree तो आपको जो answer होगा correct answer होगा, क्यों सोज़ेगा बच्छो, your correct transfer is 60 and 120, this is your correct answer इसके बाद next question देखिए, next question में कि आपको पास बटा order and degree बताना है, यह हमार पास differential equation है, इसका आप order बताएं, order degree बताएं, sum of order and degree, तो इसका order कितना होगा, order कि आपको बता, order होता है, यहाँ पर highest order derivative हमारे पास यह है, तो order 2 होगी, तो order is the highest order derivative, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, order है हमारे पास 2, और इसके power, highest order की जो power है, वो डिगरी होती है, तो डिगरी है, वो क्या होगी बता, तो डिग्री पे हमारे पास 2 होगी, clear, तो जो तोनों का सम निकालना है, तो दोनों का सम कितना होजाएगा, 2 plus 2, that is 4, so option C is your factor, इसके बास जो हमारे पास question number 7 है, इसमें देखी बिटा, graph of in equations is located in, यह जो आपके पास दोनों in equations दे रखे, इनका आपने graph रो करना है, पर बताना है आपके पास दोनों कोन कोन से quadrant पी हो उसका graph आएगा, इसके लिए आप लोग क्या करें, इसका graph आपको ड्राव करना पड़ेगा, ग्राव कैसे ड्राव कर सकते हैं, इसके लिए चलो मेरा फली कर देता हूं, यह आपके x-axis है, और यह आपकी है y-axis, चीक है जी, तो जो आप आपका x less than equal to y है, इसके corresponding आप equation बना लीजी, ठीक है जी, और जो दूसरी है हमारे पास y less than equal to x plus 3, इसके corresponding भी आप equation बना लीजी, clear, तो यह जो है y is equal to x जो है, एक straight line होती है, जो passing through the origin, origin से pass होती है, यह तो line आपके यह आएगी, ठीक है जी, लेकिन जो दूसरा है, इसमें क् यह कहां से pass होगी, इसका आप table बनना चाहों, तो table भी बना सकते हो, इसका जो value आएगी, यहाँ पे x, यहाँ पे y, x को 0 रखेंगे, तो यहाँ पे आएगा 3, और y को 0 रखेंगे, तो यहाँ आएगा minus 3, तो अब पास point है, 0,3, 0,3 कहाँ आएगा, suppose, यह जो point है, यह आपक minus 3, 0, minus 3 कहाँ होगा, यह है minus 3, 0, दूसरा point होगा, इसको जो join करोगे, तो जो दूसरी line जाएगे आपकी, वो कुछी इस तरह से जाएगे, अब हम लोग origin को check करेंगे, मतलब इसकी helps यहाँ, तो यहाँ पे जो आप check करो origin को, तो यहाँ पे जो आप inequality में चेक करते हैं, यहा यहाँ 0 रखेंगे, तो 3 greater than 0, satisfy कर रहे है, इसका जो selected portion आएगा, यहाँ आएगा towards the origin, okay बच्चो, ऐसे आएगा origin की तरह, इस में कैसे check करेंगे, जब भी line origin से pass हो रही है, तो उसको check करने के लिए आप, इस line के एक point right में check करो, एक left में, जो satisfy कर दे उधर, तो मैं इसको check कर नगостरा हो, यहाँ पर आपका आएगा 01, तो आप x की जएग número 0 रखें और y की जएगा 1 रखेंगे, क्या satisfy करेंगे, x की जएगन 0 रखेंगे, और y की जएगा आप 1 रखेंगे, तो यह satisfy हो रहा है, इसका मतलब स सफダम होगा है यह अपपास इसका Graph होगा तो कौन Curtin में आ रहा हुए इसका जो between जो ग्राफ है इसका फेल है कनिस कोड़न का रहा है है यह महारे पास हो रहा है फास कॉड़न कैर्ज हो Hä Daniel जा रहा है अब थार्च कॉरडन के तीन कॉड़न के इसका Graph होगा पॉर्थ में तो यह नहीं जा रहे है नहीं फर्स सेंट थर्ड थर्ड यस इसका जो कर्रेक्ट आंसर होगा देट इस आंसर नम आपसा नमर सी चलिए नेक्स्ट कुस्टिन पर चलते हैं िसमा मैगनिटूद निकालना है तो मैगनिटूड कैसे निकालते है किसी वेक्टर के अगर आपना मैगनिटूड निकालना है कैसे निकालना है सुपोज ही हमारे पास ए वेक्टर है 6i plus 2j plus 3k and we have to find out magnitude of this magnitude में क्या करते हम i, j, k की जो coefficient है उनका square करके add कर देते हैं और फिर उसका ले लेते हैं square root okay तो यह हमारा क्या आएगा 6 का square कितना होगा 36 2 का square 4 3 का square 9 तो यह हमारे पास होगे 49 तो यह हमारा है 7 इसका जो magnitude होगा है that will be same, option B is your correct answer इसके बाद जो next है हमारे पास question number 9 इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे इस integral की value निकाल लिए इस integral की value कैसे निकालेंगे आप इसमें देखें यहाँ पर आपके पास integration की प्रोपर्टी होती है मैं यहाँ पे लिए देता हूँ a to b f of x dx is equal to limit a to b f of a plus b minus x dx इस प्रोपर्टी का हम यूज करेंगे कि अब लोग क्या करते हैं यहाँ भी मैं इसको solve कर देता हूँ i is equal to limit आमारी 3 to 6 unroot x upon unroot 9 minus x plus unroot x इसको आप equation आप फस्ट डाल ले गे अब इसके यह property लगाऊ जोगे यह वाली property हो यहाँ पे लगाई यहाँ आम आएगा 3 to 6 under root of अब इन दोनों का एड़ करो 3 to 6, 9 तो यह ज़ेगा 9 minus x इन दोनों का एड़ किया आमने a plus b को तो 9 बना ना 9 minus x या नीचे under root 9 minus into each x की ज़ेगे भी हम लोग क्या करेंगे 9 minus x और plus under root each x की ज़े भी हम लोग क्या करेंगे 9 minus x जब आप इसको आगे solve करेंगे तो क्या होगा इसको solve करेंगे तो आगे आएगा आपका 3 to 6 under root of 9 minus x अपॉन यह होगा root of x क्योंकि minus 9 से plus 9 कट जाएगा minus minus plus और यह under root 9 minus x तो इन दोनों का अगर मैं ध्यान से देखो first and second को तो मैं से क्या मिलेगा देखो बच्चो इस score इसको ध्यान से देखे इन दोनों का denominator से इम है इसका अब लिनोमेटर वही है जो इसका है तो जो हम एड करेंगे तो तो इन दोनों का आड हो जाएगा तो एड कर लीजिए adding equation first and second adding equation first and second तो आई और आई तो कितना होगे 2i अब दोनों का आड चेम सेम है आड चेम तो होगे हमारा root x plus root 9 minus x और limit हमारा पास है 3 to 6 और नूमरे टाइड होजाएगा हमारा पास ही होगे root x plus root 9 minus x तो यह हमारा cancel होजाएगा this is cancel out तो 2i is equal to 1dx limit है 3 to 6 और 1 का integration क्या होता है x होता है और x पे आप क्या करेंगे 3 से लिए 6 तर दिसका जगा upper limit minus lower limit is equal to y तो 2i is equal to हमारा आगया 3 तो i के value हाएगी 3 by 2 तो विचिज़ और correct answer option b is your correct option I hope you understand student so answer of this question question number 9 इसका जो answer होगा वो होगा बच्चो 3 by 2 ओके चली next question पर चलते है question number 10 question number 10 the solution of equation is यह जो equation इसका solution बताना है यह determinant है तो इस determinant को solve करके इसको निकाल लीजिए तो मैं फस्ट रोर से expand कर देता हूँ expand करेंगे तो हमार पस क्या मिलेगा 1 इन्टो रोर को सोट दीजिए माइनस के 10x स्क्यार माइनस 10x अब फोर के आगे माइनस लगाएंगे अब भी इस रोर को सोट दीजिए 5x स्क्यार माइनस 5 और लास्ट में करेंगे प्लस 20 अब लास्ट में करेंगे यह जिरो के इकल दे रगाएंगे चूल करेंगे तो को क दो मिल जाएगे तो ही हमारे पास आया माइनस प्लस 20 तो वो रोल हमारे पास कितना बुना। माइनस के 30x square x हमारे पास कितने होंगे minus के 10x और plus कितने हो 30x होंगे हमारे पास clear 40, 20, 60 इसके बाद हम क्या करेंगे यहां हम लोग इसको 30 से डिवाइड कर दें 30 से डिवाइड करेंगे कितने होंगे बादा minus x square plus x plus 2 is equal to 0 minus x divided कर देंगे x square minus x minus 2 is equal to 0 अब इसको कर देंगे factor करेंगे कितने होंगे factor करेंगे इसमें x square minus 2x plus x minus 2 is equal to 0 तो यहां से कमनी का लिजिए x x minus 2 plus 1 x minus 2 is equal to 0 तो यहां है गया x minus 2 and x plus 1 इसके डिवाइड कर देंगे minus 1 and 2 तो minus 1 and 2 कहां पर यापको option D is your correct answer I hope you understand इसका जो आंसर अज़ा बच्चो that will be minus 1 to 2 इसके बाद हमरे पास question number 11 है इसको देखे this question is also very important इस question में क्या है कि the corner point of feasible region determined by the system of linear constraints are यह हमारे पास corner points है और यह हमारे पास Z है objective function और इस objective function की हमें condition on P and Q so that the maximum of Z Z की जो maximum value है वहां कहां कहां कर रही है एक इस point पर और इस point मतला आप ऐसे लिख सकते है Z is maximum at 1515 मतलब इस पर and जो दूसरा point है वहां पर उतनी value maximum value दो point पर exist कर रही है एक 020 पर और दूसरा 1515 पर तो दोनों पर Z की value निकाल लीजे इसमें रख दीजे 1515 रखेंगे तो यह हमार आएगा 15P पलस 15Q और 020 रखेंगे तो यह हमार पर आएगा इसमें रखेंगे इसमें रखेंगे तो 20Q इसको आप 15P पलस 15Q इसमें रखेंगे 15Q को अधर ले जाए तो यहां बच गया 15P is equal to 20Q में से 15Q रखेंगे 5Q 5 3 is a 15 तब कराएगा 3P is equal to Q कहां परह देख लिजी 3P is equal to Q इसका मतलब जो आपका correct answer होगा that is option D this is your correct answer next यह question no.12 the value of lambda for which these two vectors are perpendicular कोई भी दो वेक्टर से perpendicular होती है तो उनकी dot product 0 होता है तो suppose आपका यह a vector है और suppose यह आपका क्या है बी वेक्टर वेक्टर और दोनु वेक्टर एक perpendicular होता है तो उनका dot product क्या होता है dot यहीं से लेगी जी a1, a2 i की coefficient का product plus j की coefficient का product plus k की coefficient के product का sum इसके एक लोगा 0 के तो यह हमार पास होगा 6 minus lambda plus 2 is equal to 0 तो यहां से होगा 8 minus lambda is equal to 0 तो lambda के वेलगा हमारे पास के 8 which is your correct answer option D is your correct answer next question देखी बच्चो question number 13 इसमें क्या है हमने detment of a के बहरू निकालनी है for any two cross two को यह हमारे पास matrix है और उसमें a into adjoint of a क्या दे रखा यह matrix है 10 0 0 10 और we have to find out detment of a इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि इसमें से 10 अगर आपको मन निकालते हैं तो आपको क्या मिलेगा तो यह हमारे पास आया a into adjoint of a is equal to 10 आप इसमें सको मन निकाल लीजें और यह होता आपका i की equal और यह किसकी equal होता है a into detment उसके यह होता है detment of a into i ठीक है जी i से i cancel हो यह तो detment of a की value कितने आएगी 10 इसका आएगा correct answer over 10 okay this is your correct answer उसके बाद आपका question number 14 इसमें क्या है probability of a is 4 by 5 and probability of a intersection b is 7 by 10 then what is the probability of b by e यह conditional probability का question है इसके अंदर देखो बच्चो probability of b upon a तो यह किसकी equal होगा probability of a intersection b upon probability of a अब intersection की value हमेरे पास है 7 upon 10 upon p ए 4 upon 5 आएगा कर लिजी इसको सेवन upon 10 into 5 उपर चले जाएगा 5 तो 5 तो जा 10 तो 7 upon 8 आएगा so this is your correct answer okay next जो हमारे पास है question no.15 question no.15 question no.15 में if the integrating factor of differential equation is this this format में दे रखता integrating factor e raised for a dx then what is the value of a तो आप इसको जरा ध्यान से देखिए यह एक linear differential equation है this is a linear differential equation क्या होती यह linear differential equation है ऐसे equations हो किस format में हो dy by dx plus py is equal to q तो उसी format में है तो यहाँ पे अगर आप इसको देखें तो p की value कितनी है बड़ा 5 q की value है clear clear तो यहाँ से integrating factor के क्या बत्ता formula e raised to power integration of p dx अगर इस format में है qy by dx plus qy is equal to तो यहाँ से बड़ा इसको solve करेंगे e raised to power p कितना है अमर पास 5 dx अब हम क्या निकालनी है एक की value बतानी है तो a यहाँ पे कितना है 5 तो इसका जो answer होगा 5 correct answer is 5 okay तो यहाँ पे जो a आएगा एक की जो value आएगी इसकी according 5 आएगी चले question number 16 देखते है question number 16 में क्या है the area of parallelogram which adjacent sides are this and this तो आप जानते हैं कि आपके पास अकर इस तरह से कोई parallelogram है अई है और ये इसकी add the design side है सुपोज ये a vector ये b vector है तो जीच का area होता है that is detiment of a cross b तो पहले हम cross product निकाले हैं उसका detiment निकाले हैं तो यहां पर a cross b कितना हो जाएगा सब्सक्राइब यह आपका a है और जो दूसरी adjacent side है वो भी है तो इनका cross product निकाल लिए cross product कैसे निकालते हैं यहां i, j, k लिखेंगे तो यह i1 है, j0 है, k1 है यहां पर i2 है, j1 है, k1 इसको जाब solve करेंगे तो कितना हैगा इस से little row column को छोड़ दी, 0-1 बीच वाले का अगे minus का sign लगाते हैं यह होगा 1-2 और फिर k और फिर यह होगा 1-0 तो यह हमारे पास आया बेटा, minus i यह minus 1 है, minus minus plus j और यह होगा plus k यह हमारा आगे, a cross b ठीक है पुटा इसका अविडिकाल इट्रमेंट, तो इसका इट्रमेंट ने कड़ोगा कितना हैगा रूट रूट माइनस 1 का स्केर, पलस 1 का स्केर, पलस 2 का स्केर पास तो यह हमारे पास आगे, रूट 3 तो जो रूट 3 है यह इसका एट्रियोंगा, तो इस यूर क्राक्ट आइंस वर, क्राक्ट आइंस वर, क्राक्ट आइंस वर थीज़ एंस अंडर रूट 3 question number 17 में देखे इसके लिए आप क्या किजिए if y is equal to x degree है यह then dy by dx is equal तो देखो आपने radian के बारे में पता होगा pi radian is equal to 180 degree होता है pi radian is equal to 180 degree तो 1 degree किसके एको लोगा pi by 180 radian अब यह पर है x degree तो यह x degree फिर किसके एको लोगा pi by 180 और इंटू इसको x से multiply कर देजी इतने radian के equal होगा तो यहाँ पर हम इसको use करेंगे मतलब हम इस x note की जिगह x degree की जिगह यह रख सकते है तो यहनि आपका जो question है इसको मैं यहाँ पी कर देता हूँ तो आपका जो change करने के बाद जो format बनेगा तो यह बनेगा sag pi x upon 180 मतलब यह x degree की बाद इसको differentiation करेंगे तो क्या होगा sag x का differentiation क्या होता है sag x का differentiation होता है sag x tan x तो इसका क्या बन जाएगा इसको derivative बनेगा तो क्या बनेगा इसका बनेगा इसका differentiation होगा sag x का होगा sag x tan x तो इस sag pi x upon 180 into 10 pi x upon 180 और इसका बनेगा differentiation pi by 180 x का तो यह होगा pi by 180 तो इस pi by 180 हो तो आगे लिख दीजी और इसको वापस क्या लिख सकते है pi x upon 180 को लिख सकते है आप x degree है क्योंकि यह है radian में और degree में होगा x degree और ऐसे 10 x तो pi by 180 sag x degree 10 x degree यह आप का answer होगा तो देख लिए चीप कुन सा है pi by 180 sag x degree 10 x degree so this is your correct answer option c is your correct answer इसके सबाद जो आपका question number 18 है इसमें देखे क्या है the lines in a space which are neither intersecting nor parallel are called तो इस तरह की line होग हम बोलते है skew lines this type of lines is known as skew lines यह तो आप उसी दाई याद करना है आपको पता होने चाहिए का इसी line है जो एक-दूसे को parallel भी ना हो और आगे पीछे बढ़ाएं तो एक-दूसे को intersect भी ना करें यानि अगर एक line को आप ऊपर ले ले रेक नीचे ले और उसको parallel नहीं लगते हो आगे पीछे बढ़ाएंगे तो intersect नहीं करेंगे तो इस तरह line को क्या होते हैं skew lines भी होते हैं okay इसके पास next हमार पास दो question है 18 & 19 वो assertion reason के हैं इसमें आपके पास क्या होगा एक assertion और एक reason दो चीजे होगे और उसके लिए चार option होगे अब बोथ assertion and reason are true and reason is correct approximation of assertion both assertion and reason are true but r is not correct approximation of assertion a is true, r is false and a is false, r is true इस तरह से जारम इसको एक आपका answer होगा तो चलिए देखते हैं अगला question question number 19 को देखो इस question number 19 के अंदर हमारे पास जो assertion है उसमें क्या है एक function है जो real to real define है यह आप पर फाद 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 होगया और हमें यह बताना है कि app is not on to function तो आप इसको इस तरह के देखिए यह real to real define है clear इसमें आप input के अंदर अगर कुछ भी डालेंगे less than 0 कोई भी real number डालेंगे तो minus 1 आएगा 0 डालेंगे तो 0 आएगा greater than 0 डालेंगे तो 1 आएगा तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर जितनी भी image जाएगी वह 0, minus 1 और 1 पर जाएगी अगर आप यहाँ पर 0 डालते हैं तो आपको 0 यह मिलता है 0 से बड़ा 1, 2 कुछ भी real number डालेंगे positive तो वह सारी जाएगे 1 पर वह सारी image जाएगे 1 पर कि बच्चो all और अगर आप मालो negative डालते है negative कुछ भी हो सकता है negative कोई भी value हो सकती है यह सारी जाएगे minus 1 पर तो बाकी जो value बच गई इनके अलावा वह तो सारी रही जाएगे इसके अंदर इसके अलावा जो और भी value है यहाँ पर minus 2 है यहाँ आगे 2 है और भी बहुत सारी real number है तो इसका मतलब है कि 0,1 और minus के अलावा भी इसके अंदर बहुत सारी values real number बच जाते हैं तो समस्ट इस function is not on to बिलकुल यह तो सही है इसके बात बोला गया है कि 3 belongs to our co domain of app as pre image in the domain कि यहाँ पी जो 3 है उसकी प्रिमेज यहाँ पर है नही तो minus 3 यहां पर, minus 3 नमबर था है, बट इसकी प्रिमेज नहीं है, तो जो आपका assertion है, यह on to function नहीं है, यह आपका true है, और यहां पर जो reason है, यह आपका false है, और यह इसका correct explanation भी नहीं है, क्योंकि यहां पर on to के बारे में कोई discussion नहीं किया गया है, तो इसका जो answer होगा, assertion is true, but reason is false, and reason is not correct explanation of assertion, तो अब इसका गर दे, assertion is true, but reason is false, a is true, r is false, ओके, इस तरह से, तो आपका option c is correct answer, चलिए next पे चलते है, question number, 20 and last question पर, इसमें क्या है बटा, हमारे पास एक assertion है, यानि यह किसी function का derivative दे रख रहा है, अब हम यह बताना है, this function is neither maximum nor minimum at x is equal to 2, x is equal to 2 पर यह जो function है, यह ना तो maximum है, यह ना minimum है, तो आप इसको, यह f dash x ही एक प्रकार से, derivative of f of x, यह f dash x ही तो हुआ, तो इस f dash x को आप 0 के equal रखेंगे, तो आपको critical point मिलेंगे, तो मैं इसको यहाँ पर ही 0 के equal रखूंगा, तो यहाँ पर मुझे x की value मिलेगी 1 and 2, अब इसको आप number line पर represent करेंगे, तो पहले 1 आएगा, फिर आएगा 2, यह infinity है, यह फिर हमारे प्यास है, minus infinity, तो हम आप 2 पर यह बताना है, कि 2 पर यह ना तो maximum है, ना और ना ही minimum है, तो greater than 2 पर देखो जड़ा, greater than 2 को यह बहर रखी, 3 रखेंगे, तो positive आएगा, यहाँ थिर तो यह आपका positive, ठीक है जी, 2 से थोड़ा कम रखी, 1.9, 1.9 पर यह भी positive और 1.9 करेंगे, तो आपका यह negative आपकर 8 पाउर करेंगे, तो यह भी positive, और 1 से कम करेंगे, तो फिर negative आएगा, तो देखें, 2 से थोड़ा पहले और बाद में, जो हम जाते हैं, तो sign change नहीं हो रहा, यहाँ भी positive, यहाँ भी positive, इसका मतलब 2 के about जो है, यह जो function है, यह ना तो maximum है, क्योंकि sign change नहीं हो रहा, sign अगर negative से positive change हो, नहीं होता है, positive से negative change हो, तो maximum होता है, और sign change नहीं हो, तो ना to maximum होता है, और नहीं minimum होता है, यह बिलकुर true है, assertion is true, तो reason में क्या बोल रहा है, F of X changes sign from negative to positive at X, इसमें यह बोला गया है, कि negative से positive sign change हो रहा है, 2 पर, नहीं, यह तो changing है, यह तो false बात है, तो इसका क्या answer आएगा? Assertion is true but region is false इसका जो character answer होगा Assertion is true but region is false इसका भी हमारा पाज आए न उपचेंट C भी character answer understand or not? तो इसमें भी C आएगा तो इस तरह से गोश्चोटों हमें 20% discuss कर लिए हैं आई हो यह पहला वीडियो था आप सभी को पसंद आया होगा इसके बाद अगला वीडियो हम बनाएगे टू मारस का फिर थिरी मारस का फिर फाइब मारस का फिर केट स्टड़ी ऐसे ही चलेंगे तो अब लगातार बने रहें अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो इस चैन